Hello everyone, welcome back to the channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे Study Secrets बताऊंगी जो TOPPERS यूज़ करते हैं एंड जिन्हें फॉलो करके आप भी अपने स्कोर्स में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। So before I start, when I say study secrets, इसका ये मतलब नहीं कि आप इन सीक्रेट्स को फॉलो करके या इन टिप्स को फॉलो करके आप तुरंत ही Topper बन जाएंगे और फर्स्ट एंड सेकंड रैंक में आने लगेंगे। नहीं, आप Topper बन सकते हैं definitely, but it will require consistent hard work. But I can guarantee you कि आपका जो अभी स्कोर है, आप जितने मार्क्स अभी स्कोर करते हैं, इन टिप्स को फॉलो करने के बाद you can definitely increase your score to your desired level. So before I tell you the secrets, हम एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं। आप एक सिनेरियो इमेजिन करो कि दो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट ए है और एक स्टूडेंट बी है, दोनों ही बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं। स्टूडेंट ए जिस क्लास में पढ़ता है या जिस ट्यूशन में पढ़ता है, जिस कोचिंग में पढ़ता है, उसी सेम क्लास में स्टूडेंट बी भी पढ़ता है। दोनों सेम बुक्स यूज़ करते हैं, दोनों के रिसोर्सेज भी सेम है, लेकिन स्टूडेंट ए ज़्यादा घंटों के लिए पढ़ता है। मान लो स्टूडेंट ए सेवन आवर्स के लिए पढ़ता है, वेरएज़ स्टूडेंट बी थोड़ा कम या फिर डिसेंट अमाउंट ऑफ आवर्स के लिए पढ़ता है। सपोज स्टूडेंट बी फोर आवर्स के लिए पढ़ता है डेली। अब क्या होता है, स्टूडेंट ए को कॉन्फिडेंस होता है कि मैं ज़्यादा पढ़ता हूँ, मैं ज़्यादा घंटे के लिए पढ़ता हूँ तो मेरे मार्क्स हमेशा अच्छे आएंगे। वेरएज़ स्टूडेंट बी वो इतना एक्सप्रेस नहीं करता, उसको मन ही मन पता है कि वो कौन से स्टेप ले रहा है और कौन से नहीं। Now for example, अगर इनकी क्लास में एक क्लास टेस्ट कंडक्ट हो गया या इनका बोर्ड एग्ज़ाम चल रहा है, फाइनल एग्ज़ाम है या कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, डजेंट मैटर, उस एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया। रिज़ल्ट में स्टूडेंट ए ने स्कोर किया सेवेंटी परसेंट के आसपास, वेरएज़ स्टूडेंट बी उसको नाइन्टी परसेंट के ऊपर मार्क्स आ गए। अब स्टूडेंट ए शॉक हो गया कि मैं ज़्यादा पढ़ता हूँ, स्टूडेंट बी तो कम पढ़ता है, वो मेरे जितना पढ़ता ही नहीं, तो फिर उसके मार्क्स इतने ज़्यादा कैसे आए। यही सीक्रेट्स हम आगे वीडियो में जानेंगे कि स्टूडेंट बी Topper कैसे बना। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक ध्यान से सुने and it will definitely be helpful. Number one, toppers they analyse their mistakes in time. For example, एक बच्चा है, Topper है, अब वो कैसे पढ़ेगा? वो एक सब्जेक्ट पढ़ रहा है या एक चैप्टर पढ़ रहा है, उसके बाद उसने अपने स्टडी के रिलेटेड एग्ज़ाम दिया अपने आप को टेस्ट करने, लेकिन उसे उतने मार्क्स नहीं आए जितना वो चाहता था या जितना वो एक्सपेक्ट कर रहा था। तो वो क्या करेगा, वो एनालाइज करेगा कि मेरे मार्क्स कम क्यों आए, मैंने ऐसी क्या गलतियाँ की थी। तो the topper corrects their mistake. अब वो मिस्टेक्स क्या हो सकती हैं?
इधर उनका टारगेट कंप्लीट नहीं हुआ, उसने डेली टारगेट या वीकली टारगेट बनाया होगा और वो कंप्लीट नहीं हुआ, तो वो उस मिस्टेक को करेक्ट करेगा। Number two, marks are not satisfactory. उसने जो मार्क्स डिज़र्व करना चाहा था वो उसको मार्क्स नहीं मिले। नंबर थ्री, डिस्ट्रैक्शंस। जब वो पढ़ रहा है और उसे कुछ डिस्ट्रैक्शंस फील हुआ, उसको कोई डिस्ट्रैक्शन हुआ, वो उसी टाइम उस डिस्ट्रैक्शन को हटा देगा। जबकि एक Average पर्सन हम क्या करते हैं, उस मिस्टेक को इग्नोर कर देते हैं, ये सोच के कि बाद में देखा जाएगा, अभी मैं बाकी का पोर्शन कंप्लीट कर लेता हूँ। और एल्स आधे से ज़्यादा समय तो हमें पता ही नहीं होता कि हम कोई गलती कर भी रहे हैं। हमारे मार्क्स कम आते जा रहे हैं, हमारे टारगेट्स कंप्लीट नहीं हो रहे, हमारा पोर्शन कंप्लीट नहीं हो रहा। उन चीज़ों को एनालाइज करने के बजाय हम अपने पोर्शन को कंटिन्यू रखते हैं, हम हमारी पढ़ाई को कंटिन्यू रख रहे हैं, हम अपने मिस्टेक्स को एनालाइज ही नहीं कर रहे। और बच्चे इग्नोर क्यों करते हैं मिस्टेक्स को? कि वो ओवर कॉन्फिडेंट हैं कि एक मिस्टेक से क्या ही होएगा, मैं इतनी सारी चीज़ें तो ऑलरेडी कर ही रहा हूँ। अदर वन इज़ फियर. कुछ बच्चे अपनी मिस्टेक्स को क्लियर ही नहीं कर पाते क्योंकि वो डरते हैं उन्हें फेस करने से। Number two, time management. अब स्टार्टिंग में मैंने आपको एक सिनेरियो बताया student A and student B के बीच में। जो Topper स्टूडेंट था वो क्या करता था, वो बिलीव करता है क्वालिटी ऑफ स्टडी में, जिसका मतलब है कि उसने कम घंटे पढ़ाई की लेकिन उस टाइम पे उसका फोकस डबल था। वेरहैज जो एक Average बच्चा है, मतलब स्टूडेंट ए, वो क्वांटिटी ऑफ स्टडी में बिलीव करता है, मतलब मैं जितना ज़्यादा पढ़ूँगा उतना मेरे लिए अच्छा है, जिसकी वजह से उसने ज़्यादा टाइम पढ़ाई कर ली लेकिन उस टाइम पे उसका फोकस एकदम लो था। Number three, toppers study smart not hard. इसका ये मतलब नहीं है कि टॉपर्स मेहनत नहीं करते, डेफिनेटली करते हैं। मेहनत के साथ साथ they study in an effective manner. वो स्ट्रैटेजीज ऐसी यूज़ करते हैं जिसकी वजह से कम समय में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रिटेन कर पाएँ। Number one, learn conceptually. जो Topper है वो कंसेप्चुअली पढ़ रहा है, Average इंसान की तरह वो पूरी चीज़ रट नहीं रहा, वो बाय हार्ट नहीं कर रहा, वो हर एक लाइन के पीछे का मीनिंग जानने की कोशिश कर रहा है कि ये लाइन में क्या लिखा है, वो उसे और अच्छे से समझने की कोशिश करता है। Number two, they believe in active learning. मतलब उन्होंने क्लास में जो भी पढ़ा था, जो भी टॉपिक या चैप्टर उन्हें पढ़ाया है, वो घर पे आके उसी टॉपिक को रिवाइज़ करेंगे। उन्होंने नोट्स बनाए होंगे, उन्हीं नोट्स से वो रिवाइज़ करेंगे, जिससे क्या होगा कि आपने जो क्लास में ऑलरेडी पढ़ा है थोड़ा बहुत तो आपको याद होगा घर पे आने तक। जब आप उसी चीज़ को दोबारा पढ़ोगे तो वही चीज़ आपके दिमाग में और अच्छे से स्टोर हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है।
आपकी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर हो जाएगी। Number three, strong foundations. Toppers के बेसिक्स जो होते हैं वो एकदम स्ट्रॉन्ग होते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मेरे अगर बेसिक्स स्ट्रॉन्ग होंगे तो ही आगे जाके मुझे चीज़ें ईजिली समझ में आएगी। And number four, they learn more by MCQ solving. अक्सर बच्चे क्या करते हैं, भले वो कितने भी अच्छे से पढ़ लें, कितने भी अच्छे से नोट्स बना लें, लेकिन वो एमसीक्यूज़ ही सॉल्व नहीं कर पाते। What toppers do is, वो अपनी पढ़ाई पहले कंप्लीट करते हैं, उसके बाद they solve MCQs. MCQs solve करने से क्या होता है कि आपको पता चलता है कि आपने कितनी पढ़ाई की है। एंड आफ्टर सॉल्विंग एमसीक्यूज़, जब आप एनालिसिस करते हो, जब आप एक्सप्लेनेशन देखते हो, तो उन एक्सप्लेनेशन से आपके दिमाग में जो इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी स्टोर्ड है वही चीज़ें और स्ट्रांगली स्टोर हो जाएंगी, जिसकी वजह से आपको लंबे समय तक याद रहेगा। Number four, health is priority. अब ये एक ऐसा पॉइंट है जो मोस्ट ऑफ द बच्चे इग्नोर करते हैं। वो ये सोचते हैं कि हम जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ही हमारे लिए अच्छा है, and they compromise on their health. जिसके लिए मैं एक स्ट्रैटेजी बता रही हूँ, that is S M E D, SMED. S से हो गया स्लीप। आपको डेली सेवन टू एट आवर्स की स्लीप कंपलसरी चाहिए। अगर आपको लगता है कि आप उतना नहीं सो सकते तो minimum six hours is compulsory. इसका ये मतलब नहीं कि आप रात को तीन घंटे सो गए एंड then दोपहर में आप नैप ले लेंगे। नंबर टू इज़ एम, मतलब मेडिटेशन या फिर योगा। इन दोनों में से आप कोई भी प्रेफर कर सकते हैं। थर्ड इज़ ई, मतलब एक्सरसाइज। अब एक्सरसाइज से मैं ये नहीं कह रही कि आपको जिम ज्वाइन कर लेना है, आप नॉर्मल एक्सरसाइज भी कर सकते हो, जैसे वॉकिंग हो गया, जॉगिंग, रनिंग। अगर आपको ये चीज़ें भी नहीं करनी तो आप सिंपली स्पोर्ट्स खेल सकते हो। जस्ट मेक श्योर कि आप अपनी बॉडी को एक्टिव रख रहे हैं। एंड लास्ट इज़ डी, मतलब your diet. Number five, disciplined. Toppers are disciplined, मतलब वो अपने टाइम टेबल को कंसिस्टेंटली फॉलो करते हैं। Second, they know what they have to do. इसका ये मतलब है कि उन्हें पता है कि उन्हें कौन से रिसोर्सेज से पढ़ना है, कौन से टीचर से पढ़ना है, एक दिन में कितने चैप्टर कंप्लीट करने हैं। इन शॉर्ट, उनकी प्रिपरेशन एक प्लान्ड प्रिपरेशन है, उनकी पढ़ाई एकदम प्लान्ड है, उन्हें पता है कि हर एक स्टेप पे उन्हें क्या करना है। Number three, they keep a balanced life. अब ये ज़रूरी नहीं कि हर टॉपर ज़्यादा ही पढ़ता होगा, नहीं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो टॉपर्स भी हैं और वो अपने खुद के लिए समय भी निकालते हैं, यानी वो पढ़ाई भी कर रहे हैं, साथ में वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी पार्ट ले रहे हैं। Number six, question themselves. Toppers अपने आप से क्वेश्चन करते हैं। For example, are you satisfied with your outcome? आज के दिन जितनी पढ़ाई की है आप उससे सेटिस्फाइड हो? आपका जो आउटकम था उससे सेटिस्फाइड हो? Number two, are you truthful to yourself? आप लोगों से झूठ बोल सकते हो, अपने पेरेंट्स से झूठ बोल सकते हो, लेकिन आप खुद से झूठ नहीं बोल सकते। आप लोगों से दूर भाग सकते हो, लेकिन आप खुद से कभी दूर नहीं भाग सकते। Number three, is your time getting used effectively? Toppers अपना समय इफ़ेक्टिवली यूज़ करते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वो पूरा दिन पढ़ाई करते हैं, वो अपनी बाकी चीज़ों पे भी फोकस करते हैं। अपने प्रेपरेशन फेज़ में एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाया है। And number four, are you giving your hundred percent? आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, क्या आप उसमें अपना हंड्रेड परसेंट फोकस देते हैं? अगर इन सब क्वेश्चंस के जवाब ना में है तो आपका गोल अचीव नहीं हो सकता। मेक श्योर जब भी आप पढ़ने बैठें या सोने से पहले हमेशा ये सवाल अपने आप से करना, क्या मेरा आउटकम सेटिस्फैक्ट्री था? क्या मैंने खुद से सच बोला है? क्या मैंने मेरा समय अच्छे से यूज़ किया है? And did I give my hundred percent? अगर इन सब सवालों का जवाब येस में है, then definitely no one can stop you from achieving your goal. Last but not the least, seven, overcome fears. अब भले बच्चा कितना भी अच्छा स्टूडेंट हो, अब कभी ना कभी उसकी प्रिपरेशन के टाइम पे उसे किसी ना किसी चीज़ से डर ज़रूर लगा होगा। और वो कैसी चीज़ें हो सकती हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल एमसीक्यूज़। आपको एमसीक्यूज़ सॉल्व करने से डर लगता है। आप एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ लेते हो, अपनी टेक्स्ट बुक अच्छे से पढ़ लेते हो, नोट्स अच्छे से बना लेते हो, लेकिन जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की बारी आती है तो आप डरने लगते हो। नंबर टू, डिफ़िकल्ट चैप्टर और सब्जेक्ट। फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ बच्चों को मैथ्स, फिज़िक्स या केमिस्ट्री ये सारे सब्जेक्ट्स डिफ़िकल्ट लगते हैं, या फिर इन सब्जेक्ट्स में से कुछ टॉपिक्स या चैप्टर्स बच्चों को बिल्कुल समझ में नहीं आते और वो डरते हैं उन्हें सॉल्व करने से। नंबर थ्री इज़ फेलियर्स. बच्चे अपनी फेलियर्स एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते। वेरएज़ जो टॉपर बच्चा होता है वो इन सारे फियर्स को फेस करता है। इसका ये मतलब नहीं है कि टॉपर्स कभी कोई प्रॉब्लम फेस ही नहीं करते या फिर उनका कोई फियर ही नहीं होता। डेफिनेटली होता है, but they are strong enough to fight against them. जबकि बाकी बच्चे सिंपली इन्हें इग्नोर कर देते हैं, इनसे दूर भागने लगते हैं।
तो मैं इसके लिए एक टिप बताती हूँ। जो भी टॉपिक्स या फिर जो भी काम आपको डिफ़िकल्ट लगते हैं तो उस काम को आप अपने दिन के उस टाइम पे कीजिए जब आपका ब्रेन ज़्यादा अलर्ट हो और ज़्यादा प्रोडक्टिव हो। जब आपका फोकस पीक पे हो तभी आप ये सारी चीज़ें कीजिए। तो मैं दोबारा से उन टिप्स को बता देती हूँ। Number one, analyse mistakes in time. Number two, time management. Number three, study smart not hard. Number four, health is priority. Number five, discipline. Number six, question yourself. Number seven, overcome fears. तो ये थे कुछ सीक्रेट्स जो टॉपर्स फॉलो करते हैं। If you like the video, don't forget to like, share and subscribe. All the best.